दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल NainsheShubhamOfficial पर। दोस्तों, आइए जान लेते हैं बट सावित्री व्रत कब रखना है और इसके लिए क्या पूरा महत्व है। इसके व्रत का नियम जानेंगे, तिथि जानेंगे और शुभ मुहूर्त भी जानेंगे। दोस्तों, हिंदू धर्म के जेठ महीने की अमावस्या के दिन बट सावित्री व्रत रखा जाता है। इस दिन सुहागन महिलाएं व्रत रखती हैं और बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं। धर्मशास्त्रों के अनुसार बट सावित्री व्रत का महत्व करवा चौथ जितना ही बताया गया है। मान्यता है कि जेठ के अमावस्या के दिन सावित्री ने यमराज से अपने पति सत्यवान के प्राण बचाए थे। तभी से सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए हर साल जेठ महीने के दिन बट सावित्री व्रत रखती हैं। दोस्तों, इस दिन महिलाएं बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं, उसकी परिक्रमा करती हैं और वृक्ष के चारों ओर कलावा बांधती हैं। तो ऐसे में अगर आप भी बट सावित्री व्रत कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको नियम के बारे में पता होना चाहिए। दोस्तों, बट सावित्री व्रत की सही वाली तिथि क्या है यह आप लोग जान लीजिए। बहुत सारे लोग गुमराह कर रहे हैं, 18 को मनाएं या 19 को मनाएं। तो आपको बता दें, जेठ महीने के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि की शुरुआत 18 मई को रात नौ बजकर बयालीस मिनट पर हो रहा है। इसका समापन 19 मई रात को नौ बजकर बाईस मिनट पर होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार बट सावित्री व्रत जो है वो 19 मई 2023 को शुक्रवार के दिन रखा जाएगा, 18 तारीख को नहीं रखा जाएगा। इसलिए आप सावधान रहें, गलत दिन पर आप व्रत ना रखें। दोस्तों, अब आप लोग बट सावित्री व्रत का पूजा मुहूर्त भी जान लीजिए। दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, 19 मई को व्रत रखना है तो 19 मई की सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से सुबह दस बजकर बयालीस मिनट तक शुभ मुहूर्त है पूजा वाला। इस समय आप पूजा कर सकती हैं। दोस्तों, अब आप लोग जान लीजिए वट पूर्णिमा व्रत तिथि क्या है। बट सावित्री वाले दिन सुहागिन महिलाएं प्रातः जल्दी उठती हैं, स्नान करती हैं। स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लेती हैं। इस दिन पीला सिंदूर लगाना शुभ माना जाता है।
दोस्तों, अब आप लोग इस व्रत के कुछ नियम जान लीजिए। तो आइए मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों, बरगद के पेड़ में जल डालकर उसमें कुछ फूल, चावल और मिठाई चढ़ाइए। व्रत में रक्षा सूत्र बांधकर आशीर्वाद लें। व्रत की सात बार परिक्रमा करें। इसके बाद हाथ में काले चने लेकर इस व्रत की कथा सुननी चाहिए। कथा सुनने के बाद पंडित जी को दान देना आप लोग बिल्कुल भी ना भूलें। दान में आप वस्त्र दे सकते हैं, पैसे दे सकते हैं या चने भी दे सकते हैं। तो दोस्तों 19 मई को वट सावित्री का व्रत इसी दिन रखिएगा, कोई अन्य तिथि नहीं है। 19 मई 2023 को ही बट सावित्री व्रत है। राधे राधे दोस्तों।